हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आपका मेरे YouTube channel Tanu's cook house में स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ चना दाल से बना हुआ एकदम सॉफ्ट और जालीदार डोसा। इसे हम ब्रेकफास्ट या टिफ़िन में भी दे सकते हैं और ये बनाने में बहुत ही आसान है, जल्दी जल्दी बन जाता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ ली है भिगो के रखी हुई चना दाल। पाँच चम्मच चना दाल हम लेंगे। चना दाल मैंने यहाँ पे तीन घंटों तक भिगो के रखी हुई थी, अच्छे से ये भीगी हुई है। अब हम इसमें ऐड करते हैं मिर्च और अदरक। दो मिर्च के टुकड़े डाले हैं, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालते हैं और एक चम्मच नमक, एक चम्मच जीरा। और हम इसमें ऐड करते हैं तीन चम्मच पानी। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, हमें इसका एकदम फाइन सा पेस्ट बना कर लेना है। तो चलो अब हम इसे ग्राइंड करते हैं। हमने यहाँ एकदम फाइन सा पेस्ट बना कर लिया है, परफेक्ट टेक्सचर है ये। ये देखिए, इसे हमें एकदम फाइन सा पेस्ट बना कर लेना है, बहुत ही ज़्यादा नहीं रखना है। तो चलो अब एक बाउल लेते हैं और ऐड करते हैं सूजी एक कप। इसमें ऐड करते हैं बनाई हुई पेस्ट। अब हम इसमें ऐड करते हैं वन फोर्थ कप फ्रेश दही। हमें खट्टा दही बिल्कुल नहीं लेना है, फ्रेश दही ही हम यूज़ करेंगे। और ऐड करते हैं पानी। पानी थोड़ा थोड़ा करके हमें इसमें डालते जाना है। यहाँ मैंने पेस्ट बनाई हुई जार में लगभग एक कप पानी लिया है। ग्रेजुअली हम पानी ऐड करते जाएंगे, एकदम से पानी बिल्कुल ऐड नहीं करेंगे। मिलाते हैं अच्छे से। ये देखिए, हमें इसे अच्छे से मिलाना है। यहाँ मैंने एक कप पहले से ही पानी डाला है और थोड़ा पानी लगेगा तो हम इसमें डालते जाएंगे। लगभग वन फोर्थ कप पानी लगेगा। ये देखिए, मिक्सचर अभी भी गाढ़ा लग रहा है, हमें और थोड़ा पानी डालना पड़ेगा। तो थोड़ा थोड़ा करके मैंने यहाँ वन फोर्थ कप पानी डाला है। टोटल मिलाकर हमने यहाँ वन कप और वन फोर्थ कप पानी डाला है। अब बैटर रेडी है, ढक्कन रख कर रखते हैं साइड में दस मिनट के लिए। दस मिनट हो गए हैं, ढक्कन निकाला है मैंने यहाँ पे। ये देखिए, हमारा बैटर परफेक्टली रेडी हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे इनो। आधा चम्मच इनो हमने इसमें डाला है। आप चाहे तो इनो नहीं रहेगा तो खाने का सोडा भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन सोडा वन फोर टेबल स्पून इतना ही डालना है। और एक बात ध्यान रखनी है, हमें इनो या सोडा डोसे बनाते समय ही डालना है, उसे पहले से ही डालकर नहीं रखना है। तो चलो, मैंने यहाँ तवा गरम करके लिया है, अच्छे से गरम हुआ है। ऐड करते हैं एक चम्मच। हमारा जो बैटर रेडी हुआ है, इस प्रकार से हम स्प्रेड करेंगे।
जितना बड़ा डोसा हमें चाहिए उतना हम बैटर बढ़ा सकते हैं। अब हम इसके ऊपर ढक्कन रखकर इसे पकने देते हैं। बस एक दो मिनट में ही ये अच्छे से पक जाता है, इसे बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये देखिए हमारा जो डोसा है अच्छे से पक गया है। अब हम ढक्कन निकालते हैं और थोड़ा सा ऑयल छोड़ते हैं इस प्रकार से। इसके जो किनारे हैं ना, हमें इसको छुड़वा के लेना है। ये देखिए आराम से ये छूटते हैं, बिल्कुल भी ये चिपकते नहीं हैं। अच्छे से हम इसको अब पलटते हैं। ये देखिए दूसरी साइड भी हमें अच्छे से ब्राउन कलर आने तक कुक करके लेते हैं, ढक्कन रखते हैं और एक दो मिनट इसे ऐसे ही पकने देते हैं। ये देखिए एक मिनट के बाद हमने ढक्कन निकाला है। दूसरी साइड भी हमारी अच्छे से पक गई है। चेक करते हैं, ये देखिए बहुत अच्छे से इसके ऊपर ब्राउन डॉट्स आ गए हैं, मतलब हमारा डोसा नेक्स्ट साइड से भी अच्छे से पक गया है। ये देखिए डोसा अच्छे से पक गया है। हम इसे प्लेट में निकालते हैं। डोसा बहुत ही जालीदार और सॉफ्ट बन गया है। अब हम इसी प्रकार से बाकी के भी डोसे बना कर लेते हैं। बस वही स्टेप्स हमें फॉलो करनी है, सेम टू सेम। आपने तो ट्रेडिशनल डोसा बहुत बार बनाया होगा, लेकिन इस तरह चने की दाल का डोसा बनाकर देखिएगा, बहुत ही अच्छा होता है और खाने में तो लाजवाब लगता है। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो फ्रेंड्स देखा ना, डोसा बनाना कितना इजी है और ये खाने में भी उतने ही टेस्टी लगते हैं। आप इसे चटनी या सॉस या ग्रीन चटनी के साथ और तो और प्लेन कर्ड के साथ, दही के साथ भी आराम से खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अब भी इसी प्रकार से ये डोसे बनाकर देखिएगा, बस एक बार ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे। और आपकी ये डोसे की रेसिपी कैसी बनी है मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। और आज की मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी है, अच्छी लगी है तो प्लीज़ एक लाइक तो ज़रूर बनता ही है और अपने फ्रेंड्स में इसे ज़रूर शेयर करना। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे जो बेल आइकॉन है प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलना नहीं। और thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।